हेलो एवरीवन, आज का टॉपिक है गृहयुद्ध में_अब्राहम_लिंकन की भूमिका पर प्रकाश डालें। अब्राहम लिंकन ने अभी राष्ट्रपति पद की शपथ नहीं ली थी, लेकिन इससे पहले ही दक्षिणी राज्यों की पृथकतावादी हलचलें तीव्र हो गई थी। उनका मानना था कि संयुक्त राज्य अमेरिका संप्रभु राज्यों की स्वेच्छा से बिना एक संघ राष्ट्र है, यथा किसी राज्य की इच्छा अगर संघ से पृथक रहने की है तो उसे अपनी इच्छानुसार संघ से पृथक होने का अधिकार है। सर्वप्रथम कैरोलिना ने सितंबर 1860 ईस्वी में संघ से पृथक होने का निर्णय लिया। इसके पश्चात अनेक राज्यों ने उसका अनुसरण कर संघ से पृथक होने का निर्णय लिया। इसके परिणामस्वरूप 1861 ईस्वी के अंत तक Mississippi, Alabama, Georgia, Florida, Texas और लुसियाना जैसे कुल सात राज्यों के नाम से एक परिसंघ का निर्माण किया। इस परिसंघ के पृथक राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और कांग्रेस थे। जेफरसन डेविस की नियुक्ति परिसंघ के राष्ट्रपति के पद पर हुई। परिसंघ के उपराष्ट्रपति पद हेतु अलेक्जेंडर स्टीफेंस को चुना गया। इस प्रकार लिंकन के समक्ष एक गंभीर समस्या उपस्थित थी। लिंकन द्वारा राष्ट्रपति पद की शपथ लेना। 4 मार्च 1861 ईस्वी को अब्राहम लिंकन ने राष्ट्रपति पद की शपथ ली। वह प्रत्येक स्तर पर संघ की एकता की स्थापना चाहता था और सभी समस्याओं का समाधान वार्तालाप के द्वारा करना चाहता था। लिंकन ने दक्षिणी परिसंघ से अनेक अपीलें सी की पर उनका उन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। लिंकन युद्ध के बिना ही इस समस्या का समाधान चाहता था, किंतु दक्षिणी परिसंघ के अपनी झूठी शक्ति और दंभ पर अडिग रहने के कारण ऐसे संभव न हो सका। फोर्ट समटर पर दक्षिणी संघ का आक्रमण। चार्ल्सटन में स्थित समटर का किला संघ की सामाजिक सुरक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण था। समटर के किले पर मेजर एंडरसन का अधिकार था, किंतु वह रसद की कमी होने के कारण तत्काल रसद भेजना आवश्यक था। इनकी कमी में यह किला परिसंघ की सेनाओं का सामना नहीं कर सकता था। अतः 6 अप्रैल 1861 ईस्वी को लिंकन ने समटर के किले के लिए रसद भेजी गई। उस पर दक्षिणी राज्यों द्वारा अधिकार करने का प्रयत्न किया गया तथा दक्षिणी परिसंघ ने मेजर एंडरसन को आत्मसमर्पण करने के लिए कहा। एंडरसन द्वारा आत्मसमर्पण करने से इनकार करने पर परिसंघ की सेनाओं ने 12 अप्रैल 1861 ईस्वी को समटर के लिए बमबारी करना शुरू कर दिया। अंततः एंडरसन को विवश होकर 14 अप्रैल को आत्मसमर्पण करना पड़ा।
लिंकन किसी भी कीमत पर समटर के किले की रक्षा करना चाहता था। संघ को सुरक्षित और अखंडित बनाए रखने हेतु किले को वापस प्राप्त करना आवश्यक था। उसने समटर का ही सहायतार्थ रसद और अन्य सामग्री भेज दी। लिंकन के समक्ष सबसे प्रमुख कार्य संघ और राष्ट्र की सुरक्षा करना था। उसने स्वयं के उत्तरदायित्व पर सेना में पचहत्तर हजार स्वयंसेवकों को भर्ती कर उन्हें दक्षिणी परिसंघ के तटों की नाकेबंदी का आदेश दिया। इस प्रकार दोनों पक्षों की ओर से युद्ध शुरू हो गया था। राज्यों का बंटवारा। युद्ध की इन परिस्थितियों में सर्वप्रथम उन आठ राज्यों को संघ या परिसंघ में से किसी एक में रहने का निर्णय लेना था जो अभी निश्चय की स्थिति में बने हुए थे। वर्जीनिया, आर्कनसास, टेनेसी और उत्तरी कैरोलिना ने दक्षिणी परिसंघ में शामिल होने का निर्णय किया। मिसौरी, मैरीलैंड, केंटकी और डेलावेयर ने संघ में ही बने रहने का निर्णय किया। इस प्रकार राज्यों एवं उसमें रहने वाले लोगों को बंटवारा पूरा हो गया। उत्तरी संघ में उन्नीस राज्य थे जिनकी जनसंख्या लगभग दो करोड़ थी। चार सीमांत राज्यों में लगभग तीस लाख जनसंख्या का निवास था। दक्षिणी परिसंघ में ग्यारह राज्य थे जिनकी संख्या लगभग एक करोड़ थी। इनमें दासों की संख्या पैंतीस लाख थी। उत्तरी मंच की सेना में बीस लाख और दक्षिणी परिसंघ की सेना में आठ लाख सैनिक थे। दक्षिणी परिसंघ की सैन्य संख्या कम होने के बावजूद दक्षिणी परिसंघ के अपनी जीत पर पूर्ण विश्वास बना हुआ था। उत्तरी राज्यों की स्थिति युद्ध से संबंधित संसाधनों की दृष्टि से अच्छी थी। उत्तरी राज्य अस्त्र शस्त्र, गोला बारूद, कपड़े व अन्य दृष्टिकोण से दक्षिणी राज्यों से बेहतर थे। विदेशी राष्ट्रों से संघ के शासन को ही वैधानिक रूप से मान्यता प्राप्त की। उसकी स्थिति राजनीतिक, आर्थिक, सैनिक और कूटनीतिक दृष्टि से अपने ही क्षेत्र पर अधिक अच्छी थी। दूसरी ओर दक्षिणी परिसंघ की स्थिति इस दृष्टि से अच्छी थी कि उसे युद्ध अपने ही क्षेत्र पर लड़ना था। वह सैन्य कुशलता में भी परिपूर्ण था। यहाँ की भौगोलिक परिस्थितियों के कारण सामान्य नागरिक भी शारीरिक दृष्टि से अधिक मजबूत और शक्तिशाली थे। आवश्यकता पड़ने पर वे कम समय में ही प्रशिक्षित होकर सेना में भर्ती हो सकते थे। किंतु जब युद्ध प्रारंभ हुआ तब दक्षिणी परिसंघ को अपनी कमजोरियों का धीरे धीरे एहसास हो गया। जुलाई अठारह सौ इकसठ ईस्वी में उत्तरी वर्जीनिया में स्थित बुलरन नामक स्थान पर संघ और परिसंघ की सेना का नेतृत्व जनरल ब्यूरीगार्ड ने किया और संघ की सेना का नेतृत्व जनरल इरविन मैकडॉवेल ने किया। युद्ध में परिसंघ की सेनाओं ने संघ की सेना का डटकर मुकाबला किया।
अंततः संघ की सेना पीछे हट गई। युद्ध का कोई निर्णायक के परिणाम नहीं निकला। उत्तरी संघ को यह बात जनरल मैकक्लालन को संपूर्ण संघीय सेना का कमांडर इन चीफ बना दिया है। लिंकन की योजना सीमावर्ती राज्यों को अपने प्रभाव में लाने और परिसंघ के दक्षिणी बंदरगाहों की नौसैनिक किलेबंदी करने की थी। अतः मार्च अठारह सौ बासठ में उसने संघीय सेना को आगे बढ़ने का आदेश दिया। पश्चिम में युद्ध का आरंभ। अठारह सौ बासठ ईस्वी में गृह युद्ध एक निर्णयात्मक स्थिति तक पहुँच गया। संघीय सेना के कमांडर इन चीफ जनरल मैकक्लालन के पश्चिम में मिसिसिपी रेखा पर अपना नियंत्रण स्थापित करने को लिंकन ने भी अपनी स्वीकृति दे दी। सात अप्रैल अठारह सौ बासठ ईस्वी में दक्षिणी परिसंघ की सेनाओं द्वारा शिलोह पर अचानक आक्रमण करने पर संघीय सेना के नेतृत्वकर्ता यू एस ग्रांट ने स्थिति के अपने प्रतिकूल होने के बावजूद परिसंघ की सेना पर आक्रमण कर दिया और सेनापति ब्यूरीगार्ड को परास्त करने में सफलता प्राप्त की। इसके कुछ महीने पश्चात मिसिसिपी के बहुत बड़े भाग पर संघीय सेना ने अपना नियंत्रण स्थापित करने में सफलता प्राप्त की। यद्यपि इस युद्ध में संघीय सेना की भी काफी क्षति हुई थी, किंतु उनकी यह विजय काफी महत्वपूर्ण थी। राष्ट्रपति लिंकन इस विजय के नेतृत्वकर्ता ग्रांट से बहुत प्रभावित हुआ। इस विजय से संपूर्ण उत्तरी क्षेत्र में उत्साह का वातावरण निर्मित हुआ। पूर्व में युद्ध का आरंभ। पूर्व में युद्ध की स्थिति पर नियंत्रण स्थापित करने हेतु संघीय सेना के नेतृत्वकर्ता जनरल मैकडॉवेल ने उत्तर की ओर वर्जीनिया पर आक्रमण करने की अपनी योजना के मूर्त रूप प्रदान दिया, किंतु दक्षिण परिसंघ के योग्य सेनापति स्टोनवॉल जैक्सन ने उनको रोककर शेनानडीह घाटी पर अपना आक्रमण कर दिया। जैक्सन के आक्रमण के कारण संघीय सेना का कमांडर इन चीफ मैकक्लालन पीछे हटने पर विवश हुआ और तत्पश्चात सरकार के निर्देशानुसार अपनी सेना के साथ वाशिंगटन वापस चला गया। उत्तरी संघ की सेना के संगठन में शीर्ष स्तर पर अनेक बदलाव किए गए। परिसंघ के मुख्य सेनापति रॉबर्ट ई ली ने अब मैनसॉस के युद्ध में सैन्य सेनापति जॉन पोप को परास्त करने में सफलता अर्जित की और मैरीलैंड को जीतने हेतु पेंसिल्वेनिया पर आक्रमण कर दिया। इन विषम परिस्थितियों में लिंकन ने सेना का नेतृत्व पुनः मैकक्लालन को सौंप दिया। मैकक्लालन और रॉबर्ट ई ली की सेनाओं के मध्य सत्रह सितंबर अठारह सौ बासठ ईस्वी को हुए युद्ध का कोई परिणाम नहीं निकला। इस संघर्ष में ली की सेना को काफी हानि उठानी पड़ी और वे वर्जीनिया वापस लौट गए। उनके वापस लौटने के दौरान मैकक्लालन ने उनकी सेना पर पीछे से आक्रमण नहीं किया तो संघीय सरकार द्वारा उसकी युद्ध की अनिच्छा के कारण उसको सदैव के लिए पदच्युत कर दिया गया। इस दौरान परिसंघीय सेना ने ली के नेतृत्व में काफ़ी सफलता अर्जित की, जिसके कारण उत्तरी संघ के लिए कई प्रतिकूल परिस्थितियाँ विद्यमान थी। दास मुक्ति की घोषणा। लिंकन ने सर्वोच्च सेनापति के अधिकार से 22 सितंबर अठारह सौ बासठ ईस्वी को यह घोषणा की कि 1 जनवरी अठारह ईस्वी को सभी दास मुक्त कर दिए जाएँगे। इस घोषणा के परिणाम स्वरूप एक लाख पचास हजार स्वतंत्र दास संघीय सेना में भर्ती हुए। दास मुक्ति घोषणा का विश्व जनमत में बहुत प्रभाव पड़ा और संघ की स्थिति सुदृढ़ हुई। युद्ध का निर्णायक चरण में प्रवेश। दक्षिणी परिसंघ के सेनापति जनरल ली ने मई अठारह ईस्वी में संघीय सेना के जनरल हुकर को चांसलरविल नाम स्थान पर परास्त करने में सफलता प्राप्त की। अब लिंकन ने संघीय सेना का नेतृत्व जनरल जॉर्ज सी मीड को सौंपा। जुलाई से तीन जुलाई के मध्य दोनों वर्ग की सेनाओं के मध्य गेटिसबर्ग का युद्ध हुआ। यह युद्ध काफी निर्णायक रहा। उससे पूर्व परिसंघ की सेना की स्थिति काफी मजबूत थी, किंतु इसके पश्चात उनकी स्थिति कमजोर हो गई और वे संघीय सेनापति जनरल मीड से इस युद्ध में परास्त हुए। इसके पश्चात चार जुलाई अठारह ईस्वी को संघीय सेना ने जनरल ग्रांट के नेतृत्व में विक्सबर्ग पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया और दक्षिणी परिसंघ को दो भागों में बांट दिया। इसके पश्चात नौ सितंबर अठारह ईस्वी को संघीय सेना ने चटनूगा शहर पर अपना अधिकार स्थापित किया। लिंकन ने अब सेनापति के पद पर जनरल ग्रांट को नियुक्त किया। उसने परिसंघ के सेनापति जनरल बाक को पूर्ण रूप से परास्त करने में सफलता अर्जित की। दूसरी ओर पश्चिम में संघीय सेना के मुख्य सेनानायक विलियम टी शर्मन ने दो सितंबर अठारह ईस्वी को अटलांटा पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया। इसके पश्चात वह परिसंघीय क्षेत्र पर आक्रमण करते हुए उत्तर में जनरल ग्रांट की सेना में जा मिला। उसके इन आक्रमणों को देख दक्षिण परिसंघीय के लोग काफी भयभीत हो उठे। संघीय सेनापति जनरल ग्रांट ने मार्च अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में परिसंघ के मुख्य सेनापति ली को पिट्सबर्ग में परास्त कर रिचमंड और पीटर्सबर्ग पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया। अब जनरल ली की स्थिति काफी कमजोर थी। उसके पास आत्मसमर्पण के अतिरिक्त और कोई मार्ग नहीं था। उसने संघीय सेनापति ग्रांट के समक्ष 9 अप्रैल अठारह सौ पैंसठ ईस्वी को आत्मसमर्पण कर दिया। जैक्सन ने भी शर्मन के समक्ष समर्पण कर दिया। दक्षिणी परिसंघ के राष्ट्रपति डेविस को भी 10 मई अठारह सौ ईस्वी को पकड़ लिया गया। अब गृह युद्ध समाप्त हो गया और लिंकन को अपना सर्वोच्च उद्देश्य संघ का संरक्षण पूरा करने में सफलता प्राप्त हुई।
उसने दक्षिणी परिसंघ के लोगों के साथ उदारतापूर्वक व्यवहार करने का आश्वासन दिया। इस समय विघटनकारी और अलगाववादी तत्व सदैव के लिए समाप्त हो गए। लिंकन रिपब्लिकन के उम्मीदवार के रूप में पुनः संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति पद के लिए पुनर्निर्वाचित हुए। लिंकन ने चार मार्च अठारह सौ पैंसठ ईस्वी को राष्ट्रपति के रूप में अपना दूसरा कार्यकाल शुरू किया। उसने इस अवसर पर अपने भाषण में राष्ट्र को शांति और समृद्धि के साथ विकास के पथ पर अग्रसर करने की बात कही। परिसंघ के सेनापति जनरल ली आत्मसमर्पण किए जाने के कारण समस्त वॉशिंगटन में उत्साह और हलचल का वातावरण निर्मित था। लिंकन अपनी पत्नी के साथ चौदह अप्रैल अठारह सौ पैंसठ ईस्वी को वाशिंगटन के फोर्ड थिएटर में नाटक देखने गए। वहीं एक अर्धविक्षिप्त कलाकार जॉन विल्क्स बूथ ने गोली मारकर लिंकन की हत्या कर दी। और आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe my YouTube channel and share ज़रूर करें।